हेलो नमस्कार, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरे इस यूट्यूब चैनल का नाम indiantechnicalfarming है और आज मैं आपके लिए एक खेती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ कि देसी कपास की वैज्ञानिक खेती कब और कैसे करें और कौन-कौन सी सावधानी रखें। अगर आप देसी कपास की बिजाई करते हो तो बिजाई के समय कौन-कौन सी सावधानी रखें जिससे कि बीज का अंकुरण सौ प्रतिशत तक हो, जिससे कि हमें कम खर्च व कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा फसल की पैदावार प्राप्त हो, जिससे कि हमें एक अच्छी इनकम प्राप्त हो। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको खेती से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त हो। अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक, शेयर व चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि अन्य किसानों को खेती से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही। चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यह देसी कपास की किस्में पंद्रह अप्रैल से शुरू होती है बिजाई। हरियाणा में मुख्यतः कपास के तीन तरह के बीज किसानों की तरफ से प्रयोग किए जाते हैं, जिसमें नरमा, बीटी कॉटन तथा देसी कपास शामिल है। कपास के सभी बीजों की बिजाई अप्रैल से शुरू हो जाती है, जो पूरे महीने में रहती है। देसी कपास लगाने वाले किसानों को हरियाणा सरकार प्रति एकड़ तीन हजार रुपये की वित्तीय मदद देती है। इस मदद को प्राप्त करने के लिए राज्य के ऐसे किसानों को मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराना होता है। रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया 25 जनवरी से शुरू होती है और इकतीस मई तक रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। जानकारी के मुताबिक किसानों की तरफ से अनुदान के लिए रजिस्ट्रेशन करवाए जाने के बाद उसका भौतिक सत्यापन होगा, जिसके बाद किसानों को अनुदान राशि जारी की जाएगी। गुलाबी सुंडी बनी है समस्या। कपास हरियाणा में प्रमुख नकदी फसल है, जिससे हरियाणा के किसान थोड़ी नमकीन व कमजोर भूमि में सफलतापूर्वक उगा रहे हैं। धान की तुलना में इसमें लागत कम रहती है, जबकि बाजार में इसका भाव धान से अधिक रहता है। ऐसे में किसान कपास की तरफ अधिक आकर्षित हुए हैं, लेकिन बीते कई वर्षों में उत्तर भारत में होने वाली कपास की फसल पर गुलाबी सुंडी लग जा रही है, जिसमें कपास की फसल खराब हो जा रही है। जिसको देखते हुए बीते कुछ समय से विशेष गुलाबी सुंडी मैनेजमेंट के लिए सही टेक्नोलॉजी अपनाने पर जोर दे रहे हैं। वहीं इसी बीच हरियाणा सरकार ने देसी कपास के उत्पादन को बढ़ाने पर जोर दिया है। आज हम बात करते हैं देसी कपास की वैरायटी KR 64 की। यह KR 64 variety Shaktivardhak hybrid seeds private limited के द्वारा बनाई गई है। इसका पौधा फैलावदार होता है। इसमें 22 से 23 फलधारक शाखाएं होती है। इसका टिंडा ढाई ग्राम तक का होता है। साधारणतया इसमें तीन से चार ताड़ियाँ होती है। इसके पकने की अवधि 150 से 160 दिन की होती है। यह कम समय में पकने वाली किस्म है। अधिक जानकारी हेतु आप संपर्क करें जीरो सोलह बासठ दो सौ पच्चीस पाँच सौ तिरसठ। Shaktivardhak hybrid seeds private limited, Tilak Bazar, Hisar.
KR 64 वैरायटी भारत सरकार द्वारा नोटिफाइड किस्म है। अखिल भारतीय समन्वित कपास सुधार परियोजना परीक्षणों के अनुसार KR 64 ने उत्तरी भारत में ए एच वन की तुलना में तेरह पॉइंट उनतालीस प्रतिशत तथा हरियाणा में ए एच वन से अट्ठावन पॉइंट सत्तावन प्रतिशत तथा C one C R two से चौंतीस पॉइंट छियालीस प्रतिशत तथा राजस्थान में आर राज डी एच नाइन से इक्कीस पॉइंट सत्तावन प्रतिशत अधिक पैदावार दी है। दो हज़ार सोलह से यह किस्म उत्तर भारत का जोनल चेक है। इस वैरायटी को आप जरूर लगाएं। कली व फूल बनने से पहले की अवस्था बुक्की में सुंडियां प्रभावी रहती है, जो बुक्की को खाती रहती है, जिनकी ओर किसान का ध्यान ही नहीं जाता है। उस समय देसी कपास में पौधों पर फूल दिखाई नहीं देती है। ये सुंडियां फूल और फलों को खाती रहती है, बाद में किसान का ध्यान इस ओर जाता है। अतः फसल बचाने हेतु ट्रेसर का पहला स्प्रे जुलाई के प्रथम सप्ताह में अवश्य करें। उस समय किसान यह न देखे कि उसमें कोई कीड़ा है या नहीं है। अक्सर किसान यह भी सोचता कि बरसात आएगी तो ही स्प्रे करूँगा। अंततः किसान भाई बरसात आने या, या पानी लगाने का इंतजार न करे। ट्रेसर के पहले छिड़काव के बाद 70 मिलीमीटर ट्रेसर या 150 ग्राम टाकुमी प्रति एकड़ का स्प्रे 10 से 15 दिन के अंतराल पर दोहराते रहे। पुष्प अवस्था में एन पी के उन्नीस उन्नीस के घोल तथा 50 मिलीलीटर प्लानोफिक्स का प्रति एकड़ छिड़काव अवश्य दोहराए। जब फल या टिंडे बनने आरंभ हो जाए तो उसमें तेरह जीरो पैंतालीस के स्प्रे को कम से कम दो बार दोहराए, जिससे फलों को अधिक खुराक मिल सके। इससे आपकी पैदावार ज़्यादा होगी। कृपया ध्यान दें कि किसान भाई दवा का छिड़काव करते समय यह सुनिश्चित कर ले कि टैंक या टंकी से गेहूं की फसल में टू फोर डी दवा का प्रयोग नहीं किया गया हो। आज हम बात करते हैं देसी कपास की वैज्ञानिक खेती के बारे में। नंबर एक, देसी कपास की बिजाई के लिए उपयुक्त समय। नंबर दो, खेत का चुनाव। नंबर तीन, मिट्टी की जांच। नंबर चार, पानी की जांच। नंबर पाँच, भूमि। नंबर छः, जलवायु। नंबर सात, खेत की तैयारी। नंबर आठ, फसल पद्धति या फसल चक्कर। नंबर नौ, बीज का चुनाव, बीज की उन्नत किस्में, बीज का उपचार, बीज की मात्रा। नंबर दस, बिजाई या फसल की बुआई। नंबर ग्यारह, फसल की बुआई सिंचित तथा असिंचित क्षेत्रों में। नंबर बारह, खरपतवार की रोकथाम। नंबर तेरह, तीस दिन बाद सिंचाई। नंबर चौदह, तीस दिन बाद निराई या गुड़ाई। नंबर सोलह, तीस दिन साठ दिन बाद सिंचाई या फिर वर्षा। नंबर पंद्रह, जल का प्रबंधन। नंबर सोलह, कीट व रोग का प्रबंधन। नंबर सत्रह, स्प्रे इमिडाक्लोप्रिड मोनो आसाटाप, फंगस के लिए कॉपर ऑक्सीक्लोराइड इत्यादि। व फल फूलों के बढ़वार के लिए टॉनिक का प्रयोग। नंबर एक प्लानोफिक्स, नंबर दो कल्टार।
नंबर सत्रह, फसल में खाद का उपयोग, फिर चुनाई, फिर भंडारण। ये मुख्य स्टेप है जो देसी कपास की फसल में उपयोग किए जाते हैं। अब हम बात करते हैं देसी कपास की पूरी वैज्ञानिक खेती के बारे में। नंबर एक, उपयुक्त समय। देसी कपास की बिजाई का उपयुक्त समय अप्रैल व मई महीना होता है। बाजार में कपास की बहुत सी वैरायटियाँ उपलब्ध होती है। अप्रैल महीने के बिजाई के लिए हम अगेती वैरायटी व पंद्रह मई के बाद हम देसी कपास के लिए पचेती वैरायटी का ही चुनाव करते हैं। नंबर दो, खेत का चुनाव। इसके बाद हम देसी कपास की बिजाई के लिए हम खेत का चुनाव करते हैं। अगर पहले उस खेत में सरसों की बिजाई की थी तो सरसों के फानों को रोटावेटर की सहायता से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे ताकि सरसों के फाने अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाए। फिर आप हैरो की सहायता से एक दो बार अच्छी तरह जुताई कर दे। फिर आप लेजर लेवलर की सहायता से खेत को समतल कर दे ताकि खेत की सिंचाई अच्छे तरीके से हो जाए। अब हम बात करते हैं देसी कपास की खेती के लिए मिट्टी की जांच। सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांच करवा ले, जिससे हमें यह पता चल जाता है कि मिट्टी में किन किन पोषक तत्वों की कमी है और खेत की मिट्टी किन किन फसलों के लिए उपयुक्त है और इस मिट्टी में कौन कौन सी फसलें उगाई जा सकती है, जैसे गेहूं, चना, अरहर, सरसों, राया, बरसीन, गन्ना, आलू, मक्का, बाजरा, कपास इत्यादि। मिट्टी की जांच से हमें यह पता चल जाता है कि इसका पीएच मान कितना है। देसी कपास की बिजाई फास्फोरस व पोटाश बिजाई के समय पोरे। अगर फास्फोरस बिजाई पर नहीं डाली गई है तो बोकी पर पोरे। बोकी का मतलब फूल आने पर पोरे। आदि नाइट्रोजन बोकी के समय पैंतालीस से साठ दिन व शेष नाइट्रोजन फूल निकलते समय कतारों में दोनों ओर डाली। अगर गेहूं के बाद कपास ले रहे हैं तो बोकी के समय डाली जाने वाली नाइट्रोजन बिजाई पर पोरे। अब हम बात करते हैं पानी की जांच की। अगर आप फसल की बिजाई के लिए नहरी पानी का इस्तेमाल करते हैं तो यह सभी प्रकार की फसलों के लिए बहुत अच्छा है और इसमें बीज का अंकुरण सौ प्रतिशत तक हो जाता है। अगर आप वर्षा के बाद फसल की बिजाई करते हैं तो भी इसमें बीज का अंकुरण सौ प्रतिशत तक हो जाता है। अगर आप बिजाई के समय ट्यूबवेल के पानी का इस्तेमाल करते हैं तो आप इस ट्यूबवेल के पानी की जांच करवा लें। अगर ट्यूबवेल का पानी पीने में भी मीठा है तो इसका पानी का पीपीएम ज़्यादा हो सकता है और बीज के अंकुरण के समय यह एक समस्या बन जाता है। अगर पानी का पीपीएम एक हज़ार से कम है और इसमें सभी प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का अंकुरण सौ प्रतिशत तक हो जाता है। अगर पानी का पीपीएम एक हज़ार से ज़्यादा है तो इसमें बीज का अंकुरण सही तरीके से नहीं हो पाता, इससे हमारा नुकसान हो जाता है। इसलिए पानी की जांच करवाना भी बहुत ज़रूरी है।
कपास की खेती के लिए भूमि का चुनाव। कपास की खेती के लिए अच्छी जल धारण और जल निकास क्षमता वाली भूमि होनी चाहिए। जिन क्षेत्रों में वर्षा कम होती है, वहाँ इसकी खेती अधिक जल धारण वाली क्षमता वाली मट्टीदार भूमि में की जाती है। जहाँ सिंचाई की सुविधाएं उपलब्ध हो, वहाँ बलुई व बलुई दोमट मिट्टी में इसकी खेती की जा सकती है। यह हल्की अम्लीय एवं क्षारीय भूमि में उगाई जा सकती है। इसके लिए उपयुक्त पीएच मान साढ़े पाँच से साढ़े छः है। हालांकि इसकी खेती साढ़े आठ पीएच मान तक वाली भूमि में अच्छी तरह से की जा सकती है। कपास की खेती के लिए मौसम व जलवायु। यदि पर्याप्त सिंचाई सुविधा उपलब्ध हो तो कपास की फसल को मई माह में ही लगाया जा सकता है। सिंचाई की पर्याप्त उपलब्धता न होने पर मानसून की उपयुक्त वर्षा होते ही कपास की फसल उगा सकते हैं। कपास की उत्तम फसल के लिए आदर्श जलवायु का होना आवश्यक है। फसल के उगने के लिए कम से कम 16 डिग्री सेंटीग्रेड और अंकुरण के लिए आदर्श तापमान 32 से 34 डिग्री सेंटीग्रेड होना उचित है। इसके बढ़वार के लिए 21 से 27 डिग्री तापमान होना चाहिए। फल लगते समय दिन का तापमान 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड और रातें ठंडी होनी चाहिए। कपास के लिए कम से कम 50 डिग्री सेंटीमीटर वर्षा का होना आवश्यक है। 125 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा का होना कपास के लिए हानिकारक होता है। कपास की उन्नत खेती के लिए खेत की तैयारी। उत्तरी भारत में कपास की खेती मुख्यतः सिंचाई आधारित होती है। इन क्षेत्रों में खेत की तैयारी के लिए एक सिंचाई कर एक से दो गहरी जुताई करनी चाहिए। इसके बाद तीन से चार हल्की जुताई कर पट्टा लगाकर बुआई करनी चाहिए। कपास का खेत तैयार करते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि खेत पूर्णतः समतल हो ताकि मिट्टी की जल धारण व जल निकास क्षमता दोनों ही अच्छी हो। यदि खेतों में खरपतवार की ज़्यादा समस्या न हो तो बिना जुताई या न्यूनतम जुताई से भी कपास की खेती की जा सकती है। दक्षिणी व मध्य भारत में कपास वर्षा आधारित काली भूमि में उगाई जाती है। इन क्षेत्रों में खेत तैयार करने के लिए गहरी जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से रबी फसल की कटाई के बाद करनी चाहिए, जिसमें खरपतवार नष्ट हो जाते हैं और वर्षा जल का संचय अधिक होता है। इसके बाद तीन से चार बार हैरो चलाना काफ़ी होता है। बुआई से पहले खेत में पट्टा लगाते हैं ताकि खेत समतल हो जाए, या फिर आप लेजर लेवलर की सहायता से खेत को समतल कर सकते हो। अगर आप गोबर की खाद का इस्तेमाल करते हो तो आठ से दस ट्रॉली एक एकड़ के लिए पर्याप्त रहती है। यह खाद मिट्टी में अच्छी तरह मिलाकर ज़मीन को समतल कर दे। अब हम बात करते हैं फसल पद्धति या फसल चक्कर। फसल चक्कर एक ऐसी प्रणाली है जिसमें फसलों को इस क्रम में बोया जाता है जिससे कि मृदा की उर्वरकता शक्ति बनी रहे। एक सफल उत्पादन के लिए उत्तरदायी प्रमुख कारकों में से एक फसल चक्कर एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। फसल चक्कर अपनाने का मुख्य उद्देश्य प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके उसमें अधिक फसल उत्पादन करना होता है। किसी भी खेत में फसल को अदल बदल कर बोना, हेरफेर कर बोना फसल चक्कर कहलाता है। ऐसा करने से मृदा की उर्वरकता शक्ति बनी रहती है और पैदावार भी बहुत अच्छी होती है।
किसी भी खेत में एक निश्चित समय में उसकी मृदा की उर्वरकता शक्ति को बनाए रखने वा, जाने वाली फसलों के क्रम को फसल चक्र कहते हैं। किस क्षेत्र की भूमि, जलवायु अन्य वातावरणीय कारकों के आधार पर विभिन्न फसल चक्र अपनाए जाते हैं। एक अच्छे फसल चक्र को अपनाकर एक किसान अपनी भूमि में अधिक से अधिक लाभ कमा सकता है। फसल चक्रों की संख्या तीन होती है। एक वर्षीय फसल चक्र जैसे मक्का के बाद गेहूं, दो वर्षीय फसल चक्कर ज्वार, बरसीन, धान, मक्का। इसके अतिरिक्त फसलों के चक्रों के आधार पर फसल चक्र को वर्गीकृत किया गया है। रबी की फसल में अपनाए जाने वाले फसल चक्कर, खरीफ की फसलों में अपनाए जाने वाले फसल चक्कर और जायद की फसलों में अपनाए जाने वाले फसल चक्कर। फसल चक्कर के सिद्धांत। उथली जड़ वाली फसलों के बाद गहरी जड़ वाली फसलों को उगाना चाहिए। अधिक खाद की आवश्यकता वाली फसलों के बाद कम खाद की आवश्यकता वाली फसलों को उगाना चाहिए। अधिक जल की आवश्यकता वाली फसलों के बाद कम जल की आवश्यकता वाली फसलों को उगाना चाहिए। फलीदार फसलों के बाद अफलीदार फसलों को उगाना चाहिए। कृषि संसाधनों का प्रयोग क्षमतापूर्ण ढंग से करना चाहिए। भूमि कटाव से प्रभावित क्षेत्रों में फसल चक्र में आच्छादित फसलों का समावेश होना चाहिए। फसल चक्र के लाभ। किसी खेत के प्रति इकाई क्षेत्रफल में से एक निश्चित समय में होने वाले उत्पादन में वृद्धि होती है। विभिन्न फसलों का कार्य करना निश्चित हो जाने से उनके आवश्यक बीज का तथा खरपतवारनाशी आदि का उचित समय के अनुसार प्रयोग किया जा सकता है। फसल चक्र में गहरी कम उथली वाली जड़ों के सम्मिलित होने के कारण भूमि के ऊपर की सतह तथा नीचे की सतह से पोषक तत्वों का फसल चक्र द्वारा उचित व तेजी से अवशोषण होता है। एक फसल चक्र को अपनाने से मृदा संरक्षण में कमी आती है, क्योंकि फसल चक्र में आच्छादन फसलों को सम्मिलित किया जाता है। कृषकों को वर्ष भर कार्य करने का अवसर मिलता है। फसल चक्र के लाभ। मृदा की उर्वरकता शक्ति में वृद्धि होती है। मृदा के भौतिक, रासायनिक तथा जैविक गुणों में सुधार होता है। सघन फसल चक्रों को अपनाने से भूमि में जीवांश पदार्थ की मात्रा में वृद्धि होती है। उचित फसल चक्र को अपनाने से भूमि में पनपने वाले विभिन्न बीमारियों के प्रभाव में कमी आती है। फसल चक्र अपनाने से कीटों तथा खरपतवारों पर भी नियंत्रण होता है। अब हम बात करते हैं देसी कपास के लिए बीज का चुनाव, बीज की किस्म या वैरायटी या बीज का उपचार, बीज की मात्रा। हमें अपने खेत में फसल की बिजाई करते समय ऐसे बीज का चुनाव करते हैं जो कि अपने क्षेत्र और एरिया के हिसाब से ठीक हो। बीज का चुनाव हमें मिट्टी, समय व पानी के अनुसार ही करना होता है, क्योंकि दोमट मिट्टी के लिए अलग, रेतीली जमीन के लिए अलग अलग व समय के अनुसार अलग अलग वैरायटी मार्केट में उपलब्ध होती है। बीज की वैरायटी, हम एक ऐसी वैरायटी का चुनाव करते हैं जो हमारे क्षेत्र व ज़मीन व पानी के हिसाब से ज़्यादा उत्पादन देती हो। हमें एक ऐसी कंपनी के बीज का चुनाव करना होता है जो कंपनी सरकार के द्वारा रजिस्टर्ड हो, जैसे राशि यूएससी।
शक्तिवर्धक। बीज खरीदते समय हमें बीज का पक्का बिल अवश्य लेना चाहिए, जिससे कि बीज के डुप्लीकेट होने के चांस कम होते हैं और एक अच्छा ओरिजिनल बीज हमें एक अच्छा उत्पादन देता है। अब हम बात करते हैं बीज के उपचार की। हम बीमारी की रोकथाम के लिए हम बीज का उपचार करते हैं, जिसे हम एफ आई आर भी कहते हैं, जिसे हम फंगिसाइड, इंसेक्टिसाइड और राइजोबियम कल्चर भी कहते हैं। सबसे पहले हम बीज को फंगिसाइड की दवाइयों से उपचार करते हैं, फिर हम उसको इंसेक्टिसाइड की दवाइयों से उपचार करते हैं। इंसेक्टिसाइड दवाइयों के उपचार का मतलब उसे इंसेक्ट की बीमारियों से रोकथाम के लिए किया जाता है। फिर हम राइजोबियम कल्चर से उपचार करते हैं, जो कि पैदावार बढ़ाने में वृद्धि मदद करता है। अब हम बात करते हैं बीज की मात्रा। हम desi kapas की बिजाई के लिए एक एकड़ में दो पैकेट की बिजाई करते हैं। वो संकर किस्मों की वैरायटियों में हम ये दो पैकेट की बिजाई करते हैं। अगर हम desi kapas की देसी वैरायटी का उपयोग करते हैं तो हम एक एकड़ में लगभग दो से तीन किलो बीज की बिजाई करते हैं। लगभग सभी संकर किस्मों का ही उपयोग करते हैं, क्योंकि संकर किस्में ज़्यादा उत्पादन देती है, जैसे KR 64. देसी कपास की उन्नत किस्में। desi kapas की उन्नत किस्में हैं एच डी एक सौ सात, एच डी एक सौ तेईस, एच डी तीन सौ चौबीस, एच डी चार सौ बत्तीस व संकर किस्में ए ए एच वन, ए ए एच बत्तीस व KR 64. यह desi kapas की उन्नत किस्में हैं जो बहुत बढ़िया उत्पादन देती है। एच डी तीन सौ चौबीस इस desi kapas की किस्म के पौधे लाल रंग के पत्ते का मध्यम और रंग लाल होता है। इस किस्म के फूल गुलाबी रंग के फूलों के अंदर गहरे लाल रंग के धब्बे एवं परागकण पीले रंग के होते हैं। इसके पौधे में तीन से चार मजबूत वानस्पतिक शाखाएं होती है। औसत पैदावार नौ से दस क्विंटल प्रति एकड़ है। इसके रेशे की औसत लंबाई पंद्रह से सोलह मिलीमीटर और रुई का प्रतिशत बयालीस है। यह किस्म पकने में एक सौ पचहत्तर से अस्सी एक सौ अस्सी दिन लेती है, इसलिए कपास गेहूं फसल चक्र के लिए उपयुक्त है। यदि इस किस्म की बुआई या बिजाई पंद्रह अप्रैल माह के पहले पखवाड़े में की जाए तो अधिक पैदावार के साथ साथ रेशे की गुणवत्ता में भी अच्छी सुधार होती है। बिजाई या फसल की बुआई। बिजाई अगर आप मशीन की सहायता से खाद की बिजाई व बीज की बुआई एक साथ कर सकते हैं। हमें बीज की बिजाई सुबह या शाम के समय ही करनी चाहिए। बिजाई के समय हमें लाइन से लाइन की दूरी तीन फुट व बीज से बीज की दूरी एक फुट व बीज की गहराई आठ से दस सेंटीमीटर रखनी चाहिए। बिजाई के समय बीज गीली मिट्टी में ही डलना चाहिए व इसके ऊपर पाँच से छः सेंटीमीटर जमीन की परत चढ़ जानी चाहिए ताकि बीज का जर्मिनेशन अच्छी तरीके से हो सके और बीज का अंकुरण सही तरीके से हो सके। फसल की बुआई सिंचित तथा असिंचित क्षेत्रों में। फसल की बुआई सिंचित क्षेत्रों में नहरी पानी से की जा सकती है व असिंचित क्षेत्रों में वर्षा के आधार पर इसकी बिजाई की जा सकती है। खरपतवार की रोकथाम। खरपतवार की रोकथाम के लिए हमें बिजाई के तुरंत बाद पेंडामेलिथियान तीस परसेंट ईसी का ही छिड़काव करना चाहिए। 500 मिलीलीटर दवाई को 250 लीटर पानी में उसका घोल बनाकर उसके ऊपर एक एकड़ में उसका छिड़काव करना चाहिए। इससे खरपतवार का जर्मिनेशन नहीं होगा। अब बात करते हैं कपास की खेती के लिए निराई गुड़ाई एवं सिंचाई। पहली निराई गुड़ाई अंकुरण के 20 से 25 दिन के बाद करनी चाहिए। यदि फसल में सिंचाई की जरूरत पड़े तो हल्की सिंचाई करनी चाहिए। इससे कीट व रोग का असर कम रहता है एवं अच्छी पैदावार होती है। वहीं अगर बारिश ज़्यादा हो जाए तो हमें सिंचाई की आवश्यकता कम पड़ती है। जल प्रबंधन। कपास की खेती में जल का प्रबंधन भी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ज़्यादा बारिश हो जाए तो हमें जल निकास का प्रबंधन करना चाहिए। ये आप पंप की सहायता से कर सकते हो। कपास की खेती के लिए खाद एवं उर्वरक। कपास की उन्नत किस्मों की अच्छा पैदावार के लिए प्रति हेक्टेयर नाइट्रोजन 80 से 120 किलोग्राम, फास्फोरस 40 से 60 किलोग्राम, पोटास 20 से 30 किलोग्राम, सल्फर 25 किलोग्राम देना चाहिए। जबकि संकर व बीटी किस्म के लिए प्रति हेक्टेयर नाइट्रोजन 150 किलोग्राम, फास्फोरस 75 kilogram, potash 40 kilogram एवं सल्फर 25 किलोग्राम पर्याप्त होता है। सल्फर की पूरी मात्रा बुआई के समय तथा नाइट्रोजन की 15 प्रतिशत मात्रा बुआई के समय, बाकी मात्रा तीन बराबर भागों में तीस, साठ, नब्बे दिन के अंतराल पर देना चाहिए। वहीं फास्फोरस व पोटास की आधी मात्रा बुआई के समय तथा आधी मात्रा साठ दिन के बाद देना चाहिए। वहीं अच्छी पैदावार के लिए अब हम बात करते हैं कपास की फसल में लगने वाले प्रमुख कीट। गुलाबी सुंडी। कपास की फसल के लिए अगर कोई सबसे बड़ा दुश्मन कीट है तो वह है गुलाबी सुंडी, जो अपना पूरा जीवन उसके पौधे पर बिताती है। यह कपास के छोटे पौधे, कली व फूल को नुकसान पहुंचाकर पूरी फसल को नष्ट कर देती है। इसका प्रकोप हर साल होता है। प्रबंधन। इसके नियंत्रण के लिए कोरोमंडल के कीटनाशक फेंडाल पचास परसेंट ईसी का छिड़काव करो। फेंडाल एक बहुआयामी कीटनाशक है। यह कीड़े पर लंबे समय तक नियंत्रण रखता है। इसके अलावा इसमें तेज तीखी गंध होती है जो वयस्क कीट को अंडा देने से रोकती है। सफ़ेद मक्खी। यह कीट देखने में पीले रंग का होता है, लेकिन इसका शरीर सफ़ेद मोम जैसे पाउडर से ढका होता है। यह पौधे की पत्तियों पर एक चिपचिपा तरल पदार्थ छोड़ता है एवं पत्तियों का पत्तियों का रस चूसता है। प्रबंधन। सफ़ेद मक्खी कीट प्रबंधन के लिए कोरोमंडल का फिनियो कीटनाशक का प्रयोग करें। फिनियो में दो अनोखी कीटनाशकों की जोड़ी है जो दो विभिन्न कार्यशैलियों से काम कर सकते हैं। इसके अलावा यह फाइटोटॉनिक प्रभाव से युक्त है, जिसमें कीड़ों का तुरंत और लंबे समय तक समाप्त करने की क्षमता होती है। यह सफ़ेद मक्खी के सभी चरणों जैसे अंडा, निम्फ, वयस्क को एक बार में समाधान उपलब्ध कराता है। इसकी प्रति एकड़ 400 से 500 मिलीमीटर की मात्रा की जरूरत पड़ती है। अब हम बात करते हैं माहू या फिट कीट की। यह बेहद कोमल कीट होता है जो दिखने में मटमैले रोग का होता है। माहू कीट कपास की पत्तियों को खुरच कर उसका रस चूस लेता है। इसके बाद पत्तियों पर एक चिपचिपा पदार्थ छोड़ता है। प्रबंधन इसकी कीट की रोकथाम के लिए कोरोमंडल के फिन्यू कीटनाशक का छिड़काव करें। अगर आप दूसरे कीटनाशक का छिड़काव कर सकते हो तो आप डॉक्टर की सहायता के अनुसार। तेला कीट काले रंग का यह कीट पौधों की पौधों की पत्तियों को खुरच कर उसका रस पी जाता है। इसके लिए बाजार में बहुत सी कीटनाशक दवाइयाँ उपलब्ध है, आप तेला कीट के लिए संपर्क करें। हरा मच्छर यह देखने में पांच भुजाएं कर और पीले रंग का होता है। इसके कीट के आगे के पंखों पर एक काला धब्बा पाया जाता है जो कपास की शिशु एवं वयस्क अवस्था में पत्तियों का रस चूसता है, जिससे पत्तियां पीली पड़कर सूखने लगती है। प्रबंध इसके कीट के प्रबंध के लिए, के लिए पूरे खेत में प्रति एकड़ दस पीले प्रपंच लगाने चाहिए। इसके अलावा पाँच मिलीमीटर नीम तेल को एक मिलीमीटर टिनोपाल या सेंडोविट को प्रति लीटर पानी के साथ घोल बनाकर छिड़काव करें। मिलीबग इस प्रजाति के कीट की मादा पंखविहीन होती है, वहीं इसका शरीर सफेद पाउडर से ढका होता है। हालांकि इस कीट के शरीर पर काले रंग के पंख होते हैं तो शाखाओं, तने, फूल, पूड़ी, पर्णवृंत तथा घंटों का रस चूस जाता है। इसके बाद इस मीठा चिपचिपा पदार्थ छोड़ता है। कीट इस कीट प्रबंधन की रोकथाम के लिए पूरे खेत के आसपास पीले प्रपंच लगाए। अब हम बात करते हैं कपास की फसल में लगने वाले प्रमुख रोग। नंबर एक, जीवाणु झुलसा एवं कोणीय धब्बा रोग। नंबर दो, मायरोथोसिस पत्ती धब्बा रोग। नंबर तीन, अल्टरनेट या पत्ती धब्बा रोग। नंबर चार, पौध अंगमारी रोग। जीवाणु झुलसा एवं कोणीय धब्बा रोग यह रोग पौधे के वायवीय भागों को नुकसान पहुंचाता है, जहां छोटे गोल धब्बे बन जाते हैं जो बाद पीले पड़ जाते हैं। यह कपास की पत्तियों और घंटों को भी नुकसान पहुंचाता है। इस रोग के कारण घंटा समय से पहले ही खुल जाता है, जिससे रेशा खराब हो जाता है। इसके रोकथाम के लिए अनुशंसित कीटनाशक का ही प्रयोग करें। नंबर दो, मायरोथिशियम पत्ती धब्बा रोग। इस रोग के कारण पत्तियों पर हल्के और बाद में बड़े भूरे धब्बे बन जाते हैं। इसके बाद पत्तियां टूटकर नीचे गिर जाती है। इससे 25 से 30 परसेंट उत्पादन में कमी आ जाती है। रोकथाम के लिए अनुशंसित कीटनाशक का ही प्रयोग करें। अल्टरनेट या पत्ती धब्बा रोग मौसम में अत्यधिक नमी के कारण पत्तियों पर हल्के भूरे रंग के धब्बे बन जाते हैं, जिसके कारण आखिर में पत्तियां टूटकर गिर जाती है। ठंडे में मौसम में इस रोग उग्रता अधिक होती है। इसके रोकथाम के लिए अनुशंसित कीटनाशक का ही या डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही इस कीटनाशक का प्रयोग करें।
नंबर चार, पौध अंगमारी रोग। यह रोग पौधे की मूसले जड़ों को छोड़कर मूल तंतुओं को नुकसान पहुंचाता है, जिसके कारण पौधा मुरझा जाता है। रोकथाम के लिए अनुशंसित कीटनाशक का ही प्रयोग करें। अब हम बात करते हैं कपास में स्प्रे। कपास में तीस दिन के बाद हल्के दवाई का ही स्प्रे करें, जैसे इमिडाक्लोप्रिड मोनो। उसके बाद आप बीमारी के अनुसार भी आप स्प्रे कर सकते हो, या फिर आप टाटा आशा टॉप पचास परसेंट इसी का छिड़काव करें। अगर आप फंगस की दवाई की बीमारी के लिए रोकथाम के लिए छिड़काव करते हैं तो आपको क्लोराइड का ही प्रयोग करिए। अगर आपके खेत में फल फूलों की संख्या को बढ़ाना चाहते हो तो प्लानोफिक्स कल्टार जैसे टॉनिक का प्रयोग करें, जो खेत में फूलों की संख्या में बहुत भारी मात्रा में ज़बरदस्त वृद्धि करता है, जिससे फूल फूलों की संख्या में वृद्धि होती है वह फूलों का झड़ना बंद हो जाता है, जिससे उत्पादन में भारी वृद्धि होती है। अब बात करते हैं उत्पादन की। कपास की खेती से उत्पादन। कपास की चुनाई लगभग नवंबर व दिसंबर के पहले सप्ताह तक हो जाती है। इसकी उत्पादन की बात करें तो, तो प्रति हेक्टेयर बीस से पच्चीस क्विंटल पर हेक्टेयर तक उत्पादन हो जाता है। वहीं बीटी किस्मों का लगभग तीस क्विंटल तक उत्पादन होता है। इसकी चुनाई कर ली जाती है और फिर इसका भंडारण कर लिया जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, कमेंट करें व indiantechnicalfarming को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।